Subscribe कीजिए LEARNINGPHARMACY चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट फार्मेसी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे know all about your medicine का पार्ट टू, जिसमें हम डिस्कस करेंगे दवाइयाँ जिनसे जीवन बचाया जा सकता है, Emergency Medicines हम डिस्कस करेंगे आपसे। इसका पार्ट वन जो है देखिए वो पहले ही हम अपने चैनल पे अपलोड कर चुके कर चुके हैं, तो यहाँ पर आई बटन पे क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो। सो, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाई गई है। इस वीडियो के थ्रू हम किसी भी मेडिसिन को प्रमोट नहीं कर रहे हैं। ना फिर आता है देखिए इंजेक्शन अमियोडारोन, इस तरह का इंजेक्शन होता है। देखिए आप इसको यूज़ किया जाता है ट्रीट करने के लिए कार्डियक एरिथमियाज को। कार्डियक एरिथमिया क्या होता है देखिए, एक ऐसी कंडीशन होती है जहाँ पर ये देखिए आप नॉर्मल हार्ट देख रहे हैं, इस तरह की रिदम्स चलती रहती हैं। आप इस तरह की सिंक में देखिए इलेक्ट्रिक करंट जो है वो पास होते रहते हैं हार्ट में जब कोई बीमारी नहीं होती है। बट क्या होता है एरिथमियाज में क्या होता है देखिए ये जो रिदम है ये डिस्टर्ब हो जाती है। आप देख रहे हैं यहाँ तक रिदम जो है यहाँ पर आप देख रहे हैं पूरे ही हार्ट को कवर कर रहे हैं, बट इसमें आप देख रहे हैं देखिए कि रिदम जो है वो पूरे हार्ट को कवर नहीं कर पा रही है, यहाँ वाला पार्ट जो है वो छूट जा रहा है, तो इसको कहा जाता है कार्डियक एरिथमियाज। तो इस तरह के कंडीशन को ट्रीट करने के लिए जो इंजेक्शंस दिए जाते हैं हार्ट की रिदम को नॉर्मल करने के लिए, उस उस इंजेक्शन को कहा जाता है इंजेक्शन अमियोडारोन। नाउ फिर देखिए 25% एंड 50% डेक्सट्रोज, तो इस तरह की पैकेजिंग में आता है। देखिए ये 25% आप डेक्सट्रोज देख रहे हैं, ये 50% डेक्सट्रोज है। इसको नॉर्मली दिया जाता है किस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए, तो देखिए हाइपोग्लाइसीमिया, हाइपोग्लाइसीमिया आपको पता होगा लो ब्लड शुगर लेवल हो जाता है। देखिए ये नॉर्मल लेवल में नॉर्मल शुगर प्रेजेंट है ब्लड में। हाइपोग्लाइसीमिया में क्या होता है देखिए ये शुगर लेवल जो है ब्लड में बहुत ही कम हो जाता है, और हाइपरग्लाइसीमिया में क्या होता है ये शुगर लेवल बहुत ज़्यादा हो जाता है ब्लड में। तो ये हाइपरग्लाइसीमिया में नहीं, इसको हाइपोग्लाइसीमिया में यूज़ किया जाता है जब शुगर की कंसंट्रेशन ब्लड में बहुत कम हो जाती है। और ये इमरजेंसी कंडीशन याद रखना है आपको, ये आम आम घरों पर नहीं दिया जाता है, ये सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी कंडीशन अगर हो गई है, अगर बहुत ज़्यादा उसका हाइपोग्लाइसीमिया की कंडीशन में पहुंच गया है पर्सन, और बहुत सारे अलग अलग इसके सिम्टम्स होते हैं, स्वेट आने लगता है पर्सन को, अनकॉन्शियस हो जाता है, तो अगर उसको इमरजेंसी में एडमिट किया जाता है इस कंडीशन में तो उसको लगाए जाते हैं इस तरह के इंजेक्शंस। और दूसरा है देखिए हाइपरकैलेमिया, अभी हमने बताया था हाइपरकैलेमिया क्या होता है, ज़्यादा हो जाता है पोटेशियम ब्लड में, कुछ ऐसी ड्रग्स लेने की वजह से जिनमें पोटेशियम ज़्यादा है और वो एक्सक्रीट नहीं हो पा रही है किडनी के थ्रू, तो उन इन दोनों ही कंडीशन में दिया जाता है। देखिए क्या 25% एंड 50% डेक्सट्रोज। फिर देखिए इंजेक्शन नाइट्रोग्लिसरीन, इंजेक्शन नाइट्रोग्लिसरीन को दिया जाता है ट्रीट करने के लिए हाइपरटेंशन, हाई बीपी की कंडीशंस जो होती हैं, हाई बीपी अगर कंट्रोल में नहीं आ रहा है किसी पर्सन का बीपी और दवाइयों से भी कंट्रोल में नहीं आ पा रहा है, तो अगर उसको इमरजेंसी में एडमिट किया जाता है हाइपरटेंशन की कंडीशन में तो उसको दिया जाता है नाइट्रोग्लिसरीन इंजेक्शन। और दूसरी कंडीशन में किस में दिया जाता है देखिए चेस्ट पेन, एंजिना पेक्टोरिस में इस तरह का इंजेक्शन दिया जाता है। एंजिना पेक्टोरिस एक तरह की ऐसी कंडीशन होती है जहाँ पर हार्ट में, दिल में अच्छे सही मात्रा में रक्त जो है ब्लड नहीं पहुँच पा रहा होता है, तो ब्लड फ्लो ठीक से ना होने पे की वजह से हार्ट में ब्लड फ्लो ठीक से नहीं हो रहा है, इसकी वजह से क्या होता है, इस तरह के चेस्ट में पेन होने लगता है, दर्द होने लगता है इस पार्ट में, इसको कहते हैं हम एंजिना पेक्टोरिस। तो इस इमरजेंसी कंडीशन में दिया जाता है इंजेक्शन नाइट्रोग्लिसरीन। फिर होता है देखिए इंजेक्शन सक्सिनाइल कोलिन, अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं सक्सिनाइल कोलिन इंजेक्शन को आप। सक्सिनाइल कोलिन जो है एक तरह का क्या होता है, शॉर्ट टर्म मसल रिलैक्सेंट होता है। ये जनरली क्या होता है, जो ऑपरेटिंग, जब डॉक्टर जो है वो किसी भी पर्सन की बॉडी पे ऑपरेट कर रहे होते हैं तो उस, उनको वो इस तरह का सक्सिनाइल कोलिन इंजेक्शन लगा देते हैं ताकि ये जो मसल हैं ये रिलैक्स हो जाए, आराम, ये एक तरह से इनमें तनाव ना रहे, आराम से डॉक्टर जो है किसी भी मसल को ऑपरेट कर सके, उस पर काम कर सके अच्छे से उस ऑपरेटिंग प्रोसीजर के दौरान। तो शॉर्ट टर्म के लिए, थोड़े समय के लिए के लिए क्या करता है, मसल्स को खोल देता है आपस में, तो दैट इज़ वाई इस, इसको दिया जाता है ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स के दौरान। फिर आता है देखिए इंजेक्शन डोपामिन। इंजेक्शन डोपामिन को दिया जाता है देखिए सबसे पहले ट्रीट करने के लिए सीवियर लो बीपी। तो अगर ब्लड प्रेशर जो है वो बहुत ही ज़्यादा लो हो गया है, तो अगर पर्सन को इमरजेंसी में एडमिट किया गया है इस कंडीशन के लिए, तो उसे लगाया जाता है इंजेक्शन डोपामिन का। देन सेकेंड कंडीशन होती है देखिए स्लो हार्ट रेट, हार्ट जो है वो बहुत धीरे धीरे बीट कर रहा है, हार्ट बीट बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस हो गई है, तो उसको ट्रीट करने के लिए दिया जाता है इंजेक्शन डोपामिन को, उसकी हार्ट बीट को नॉर्मल करने के लिए। And then third and last condition होती है देखिए कार्डियक अरेस्ट। अगर दिल की धड़कन जो है वो अचानक से रुक गई है, कार्डियक अरेस्ट हो गया, इस तरह की कंडीशन को कहते हैं कार्डियक अरेस्ट, तो उस कंडीशन को ट्रीट करने के लिए दिया जाता है dopamine hydrochloride injection. So thanks for watching. Next video में हम कवर करेंगे know all about your body and medicine का पार्ट सिक्स, जिसमें हम बताएंगे देखिए कॉमनली यूज़ किए जाने वाली ओटीसी मेडिकेशंस। ओटीसी मेडिकेशन क्या होती है, ओवर द काउंटर medicines होती हैं जो कि प्रिस्क्रिप्शन के बिना भी ले सकते हैं लोग। तो कौन सी ऐसी medicines होती हैं जो कि ओटीसी कैटेगरी में आती हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, Share कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर Subscribe करें। वीडियो के नीचे रेड कलर का Subscribe बटन दिया होगा, उस पर क्लिक क्लिक करके आप चैनल को Subscribe कर सकते हैं। अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में आप हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं। ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक हैं जिन पे क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं। दोस्तों, LEARNINGPHARMACY पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।